हेलो पुस्तोर रीठा एक ऐसी चीज है जो कि हर किसी के दिमाग में जब लिया आती है तो लोग ज्यादा कर यही सोचते हैं कि रीठे का इस्तमाल करके हम अपने बालों को काला कर सकते हैं जो कि बिल्कुल सकते हैं लिकिन कि आप जानते हैं कि रीठा केवल बालों को काला करने के लिए ही काम में नहीं आता है यह बालों की बहुत सारी समस्यां को दूर करने के लिए भी काम में आता है कई लोगों को ये लगता है कि काली से गोल-गोल मोटे-मोटे बीच को ही हम रीठा कह सकते हैं लिकिन क्या आप जानते हैं कि रीठा वास्तव में क्या होता है दोस्तो रीठा शैंपूज बनाने के लिए और बालो की कौलिटी को बहतर बनाने के लिए ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है आजपर मार्केट के अंदर जो भी केमिकल से बने हुए शैंपूज अवेलिबल हैं उनका इस्तेमाल बालों पर करने से हमारे बालों में कुछ पल की चमक जरूर आती है लेकिन अदरूनी तरीके से हमारे बाल डामेज होने लगते हैं क्योंकि वोस्ट केमिकल से भरा हुआ शैंपू हमारे स्कैर्प को अनहल्दी कर देता है और काफी ज्यादा ड्राइ भी कर देता है लेकिन अगर आप रीठे से बने हुए शैंपू का इस्तेमाल करते हैं तो ना केवल ये हमारे स्कैर्प को नरिश करता है बर्कि हमारे बालों को काफा बना कर उह चमक दार बनाने में भी मदद करता है अब आप सोच रहे होंगे कि हम रीठा का इस्तमाल किस तरीके से कर सकते हैं क्या हमें बाजार से शैंपू खरीदना होगा या फिर रीठे से बने हुई जड़ी गूटियों का इस्तमाल करना होगा आपको इतने सारे काम करने की जरूरत नहीं है दोस्तों आप minimum quantity लेकर भी अपने बालों को अच्छा और सुन्दर बना सकते हैं जरूरी नहीं है कि आपको बहुत सारी चीजों को इखटा करने की जरूरत है चलें जानते हैं आज कुछ ऐसे आसान से उपायों के बारे में जरूरा आपके बालों को नरिश करके काला और चंकीला बनाने में आपकी मदद करेंगे दोस्तों अपने बालों को सुन्दर बनाने के लिए सबसे ज़्यादा जरूरी होता है स्कैल्प को नरिश करना अगर आपका scalp बहुत ज्यादा dry है और आपको dandruff या फिर रूसी की समस्या है तो आप हिना के powder के अंदर दही मिला कर उसे अपने scalp पर लगा सकते हैं आप चाहें तो इसके अंदर आप रीठे का powder भी मिला सकते हैं ये आपके scalp को अच्छे तरीके से नरिश करेगा और जब आप इसे wash करेंगे तो आपके scalp से साला dandruff भी साफ हो जाएगा अगर आपके बालों में बहुत ज्यादा damage की problem है तो रीठे के powder को आप शिककाई के powder के साथ mix करके महंदी की तरह अपने बालों में लगाईए आप चाहें तो इसके अंदर भेंदी भी मिला सकते हैं ये optional है आपकी मर्जी है आप चाहें तो मिला सकते है या पिर रहने दे सकते हैं इसे अच्छे तरीके से बालों में hair pack की तरह लगाईए और सूखने के बाद अच्छे तरीके से wash कर दीजिए इस बात को खास तोर पर ध्यान रखिए जब ही आप अपने बालों को वाश करें तो वाश करने के बाद अपने बालों को गीले बालों को ही कंगी करने की गोशिश ना करें क्योंकि कंगी करते हुए गिले बाल काफी ज्यादा कमजोर होते हैं और बहुत ज्यादा तूटते हैं अपने बालों को जड़क कर साफ न करें ऐसा करने से बाल और ज्यादा डैमेज हो जाते हैं अगर आपने हेड़ गोश किया है तो बालों को पुरे तरीके से सुफने है कि आप बालों को निचले सीरे से सुलजाना शुरू करें कई लोगों को या आदत होती है कि वो अपने बालों को उपने सीरे से सुलजाते हैं और सुलजाते सुलजाते जब वो एंड तक पहुंचते हैं तो उनके बालों का काफी बड़ा हिस्सा जड़कर या फिर तूटक अलग हो जाता है इसलिए अगर आप अपने बालों के निचले सीरे से शुरुवात करेंगे तो आपके बाल बहुत ही कम तूटेंगे और आसानी से सुलज भी जाएंगे सो दोस्तों ये है कुछ फायदेर रीठा के जाओंके बालों को चमकदार बना सकता है इसे स्ट्राइज जरूर करिए मेरी ब्यूटी और हैसे रिलेटिड वीडियो को देखने के लिए यूट्यूब पर लाइब शेयर और सब्सक्राइब कीजिए